Hello everyone, welcome to my channel. और बताइए कैसे हैं आप सब। तो देखिए, मैंने आप लोगों के साथ बहुत सारी स्टोरी शेयर की है और आज एक और स्टोरी मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ जो है औरित्रो की। औरित्रो है एक एग्रीकल्चरल इंजीनियर और अगर किसी इंसान को मतलब बिना कपड़ों के मुर्गा बना दिया जाए और फिर उसका हेड शेव किया जाए, वो भी उसकी यंग सिस्टर्स के सामने, उसकी मदर ही अगर ऐसा करे तो फिर उस लड़के पर क्या बीतती होगी, उसकी माइंड सिचुएशन क्या होती होगी। I think ये चीज हम सोच भी नहीं सकते हैं because ये हमारी थॉट से बिल्कुल परे है। बट औरित्रो के साथ ये 4 इयर्स तक लगातार हुआ और वो भी ईयर में 2 टाइम्स, मतलब 4 इयर्स में 8 टाइम्स औरित्रो ने सेम पनिशमेंट सही, और वो भी अपनी यंग सिस्टर्स के सामने। और लगातार ऐसा होने के बाद औरित्रो चाहते हैं कि अपनी स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करना, because देखिए स्टोरीज कुछ लोगों के माइंड में कैसा असर करती हैं। वो चाहते हैं कि जैसा उनकी मदर ने उनके साथ किया वो कोई भी ना करे। तो चलिए वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करते हैं और आपको फुल स्टोरी बताते हैं कि एक्चुअली ऐसा क्या हुआ था कि औरित्रो की मदर ने उसके साथ ऐसा बिहेव किया और क्या उनकी गलती थी, क्या उनकी मिस्टेक थी। तो चलिए वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं। औरित्रो एक एग्रीकल्चरल इंजीनियर हैं और ये उनका फैमिली बिजनेस है, उनकी फैमिली में यही बिजनेस सब लोग करते हैं। तो उनके फादर नहीं है, उनके घर में उनकी मदर और उनकी एक बड़ी सिस्टर जो उनसे 1 साल बड़ी है और उनकी सेकंड सिस्टर जो जुड़वा है, मतलब उनमें सिर्फ 2-3 मिनट का ही फर्क है। तो औरित्रो की मदर स्टार्टिंग से ही मतलब ये चाहती थी कि मेरे तीनों बच्चे एग्रीकल्चरल इंजीनियर बने। बट देखिए, अगर 3 बच्चे हैं तो जरूरी नहीं होता है कि तीनों का जो इंटरेस्ट है वो स्टडी में या सेम फील्ड में होगा। कई बार बच्चों का इंटरेस्ट अलग साइड में हो जाता है। तो सेम यही सिचुएशन थी औरित्रो के साथ। और वो स्टार्टिंग से ही स्टडी में इतने अच्छे नहीं थे जितना उनकी सिस्टर्स थी। उनकी जो बड़ी सिस्टर थी जो उनसे 1 साल बड़ी थी, उन्होंने जब एंट्रेंस दिया एग्रीकल्चरल इंजीनियर के लिए तो वो स्टार्टिंग में ही फर्स्ट टाइम जब उन्होंने एंट्रेंस टेस्ट दिया तो वो क्लियर कर गई थी और उनका एग्जाम मतलब सक्सेसफुल हुआ और उनको एडमिशन मिल गया था बिना किसी एक्स्ट्रा फीस के या बिना किसी सिफारिश के।
उसके बाद अरित्रो की जो जुड़वा बहन थी वो भी स्टडी में बहुत अच्छी थी, बट अरित्रो इतने अच्छे नहीं थे। पर फिर जब उनकी बड़े वाली सिस्टर सेकेंड ईयर में थी तो दोनों को एंट्रेंस एग्जाम दिलवाया गया एग्रीकल्चरल इंजीनियर के लिए। अरित्रो की सेकंड सिस्टर भी उसमें सिलेक्ट हो जाती हैं, अच्छे मार्क्स आ जाते हैं, बट अरित्रो रह जाते हैं, वो इसको क्लियर नहीं कर पाते हैं। और जब उनकी मदर को ये चीज पता चलती है तो वो बहुत गुस्सा हो जाती हैं। और अरित्रो की जो मदर थी वो बहुत ही मतलब एकदम से स्ट्रिक्ट टाइप की थी, उनको जो चीज चाहिए वो चाहिए ही। इसका मतलब ये नहीं है कि बच्चे उनकी बात ना माने, मतलब जैसे एकदम से स्ट्रिक्ट जो मदर होती है ना वो थी। और उन्होंने अरित्रो को एकदम से स्ट्रिक्टली बोला था कि अगर तुम एग्जाम क्लियर नहीं कर पाए तो फिर तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, मैं तुम्हें पता नहीं कैसी पनिशमेंट दूंगी। और इतना एग्जाम नहीं क्लियर कर पाते हैं, उनकी जो जुड़वा सिस्टर थी, जुड़वा बहन थी, उसका भी एडमिशन हो जाता है। बट अरित्रो की मदर को चाहिए था कि मेरे तीनों ही बच्चे सेम फील्ड में जाएं, because उनका वो फैमिली बिजनेस था। अरित्रो को एक्स्ट्रा पैसे वगैरह देकर, डोनेशन वगैरह देकर उनका एडमिशन करवा दिया गया एग्रीकल्चरल इंजीनियर के लिए। बट देखिए, जिस बच्चे का स्टार्टिंग से ही मतलब स्टडी में मतलब इतना वो इंटेलिजेंट नहीं है, इतना ज्यादा नहीं कर पाता है, और फिर उसको जबरदस्ती एक्स्ट्रा फीस वगैरह देकर अगर ऐसा करवा दिया जाएगा तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो आगे अच्छा परफॉर्म कर पाएगा। सेम वही चीज हुई अरित्रो के साथ। और उनकी मदर ने जो एक्स्ट्रा पैसे उनके ऊपर लगाए थे उसके बाद तो उन्होंने उसको मतलब एकदम से स्ट्रिक्टली बोल दिया था कि अगर तुम्हारे एग्जाम्स में अपनी बहन से ज्यादा मार्क्स नहीं आए, उससे अच्छा स्कोर तुमने नहीं किया, तो मैं तुम्हें इनके सामने ही कपड़े उतरवाकर, मुर्गा बनाकर और तुम्हारा हेड शेव कर दूंगी। बट अरित्रो को नहीं लगता था कि उनकी मदर उनके साथ ऐसे ही करेंगी। और उनकी जो कोर्स थी उसमें ईयर में 2 टाइम्स एग्जाम होते थे एवरी 6 मंथ्स के बाद। तो स्टार्टिंग के फर्स्ट टाइम जब एग्जाम हुए तो अरित्रो ने, नॉर्मल सी बात है, जब वो इतना अच्छा नहीं थे स्टडी में तो वो कैसे अपनी सिस्टर से ज्यादा मार्क्स लेके आते। उन्होंने इतना अच्छा स्कोर नहीं किया था, उनकी सिस्टर ने बहुत अच्छे मार्क्स एग्जाम में लिए थे। जब अरित्रो का जो रिपोर्ट कार्ड है उसकी मदर के सामने आता है तो उनकी मदर एकदम से जैसे गुस्से में हो जाती हैं और अरित्रो को वहां पर बुलाकर कहती हैं कि मैंने तुम्हें पहले ही वार्न किया था, बट तुम अगर मेरी बात को सीरियस नहीं ले सकते हो तो मैं अपनी बात से पीछे नहीं हटूंगी। मैंने जो पनिशमेंट तुम्हें बोली थी वो तुम्हें मैं दूंगी। और इत्रो की मदर उसके साथ ऐसा करती भी हैं, वो उसकी दोनों सिस्टर्स को वहां पर बुलाती हैं, उसके पूरे कपड़े उतार देती हैं, एकदम से पूरे कपड़े उतार देती हैं, उसको मुर्गा बना देती हैं और फिर उसके सिस्टर को बोलती हैं कि अब तुम रेजर और ट्रिमर लेके आओ। और इत्रो की मदर उसको पहले ट्रिमर से और फिर उसको रेजर से गंजा कर देती हैं, उसके बाल बिल्कुल साफ कर देती हैं। एकदम से आप सोच के देखिए, यंग लड़का जो इंजीनियरिंग कर रहा है और उसके साथ ऐसी मतलब हरकत, वो भी उसकी यंग सिस्टर्स के सामने, तो फिर उस लड़के की हालत क्या होगी। मतलब एकदम से सोच के ही हमें अंदर से ऐसा लगता है कि उसके दिल पर मतलब उस टाइम क्या बीती होगी। और इतना बोल रहे थे कि मेरी दोनों सिस्टर्स हंस रही थी और उन्होंने मेरी पिक्स भी क्लिक की थी। और हंसते हुए पिक्स क्लिक करना और ऐसे मुर्गा बनाना, ऐसे हेड शेव कर देना। और इत्रो की मदर ने उनकी सिस्टर्स को साफ बोला था कि ये हमारे घर की बात है, ये घर से बाहर नहीं जानी चाहिए, तुम इसको घर में जैसे चाहो वैसे ट्रीट कर सकती हो, बट ये बात घर के बाहर नहीं जाएगी। और इत्रो का एग्जाम का रिजल्ट आया, उसको पनिशमेंट दी गई, उसका हेड शेव कर दिया गया इतनी मतलब बुरी तरह से पनिश करके। नेक्स्ट डे और इत्रो जाते हैं कॉलेज, उसकी सिस्टर भी जाती हैं कॉलेज, तो उसके जो मतलब क्लासमेट्स थे वो अरित्रो को देखकर हंसने लग जाते हैं कि आज के टाइम पे मतलब ऐसे कौन हेड शेव करवाता है, कौन गंजा होता है। उसको बहुत शाई फील हो रहा था, सब बच्चे उससे पूछ रहे थे बट वो कुछ बोल नहीं पा रहे थे। तो उसकी सिस्टर जो सेम क्लास में थी वो भी अरित्रो को देखकर हंसने लगती है, बट thank God वो किसी को बताती नहीं है because उनकी मदर ने उनको स्ट्रिक्टली मना किया था कि ये बात घर से बाहर नहीं जाएगी। स्कूल में, कॉलेज में मतलब अरित्रो की इज्जत थोड़ी सी बची रहती है because सबको ये नहीं पता चलता है कि एक्चुअली उनको ये पनिशमेंट दी गई है। ईयर का लास्ट में फिर एग्जाम होते हैं, फिर अरित्रो के अपने सिस्टर से कम मार्क्स आते हैं, फिर उसको सेम वही सजा दी जाती है, उसे ऐसे ही बिना कपड़ों के मुर्गा बनाकर उसका हेड शेव किया जाता है। और 4 इयर्स के कोर्स में 4 इयर्स तक लगातार एवरी 6 मंथ में जब भी अरित्रो का रिपोर्ट कार्ड आता है, जब भी उसका एग्जाम होता है, उसको 4 इयर्स तक उसके सिस्टर्स के सामने उसकी मदर सेम वही पनिशमेंट देती है, मतलब लगातार। जैसे तैसे करके इंजीनियरिंग कंप्लीट हो जाती है और इत्रो इतना अच्छा स्कोर नहीं कर पाते हैं बट फिर भी वो पास हो जाते हैं। और इत्रो की मदर जो होती हैं वो उसकी सिस्टर्स को अच्छी सी पोस्ट देती हैं, उनको एसी में बैठना मतलब अच्छे से काम करना सब ऑफिस में उनको दिया जाता है। बस और इत्रो को बाहर का काम दिया जाता है, जैसे विलेज में जाकर जो भी एक्स्ट्रा काम होते हैं वो उनको करने के लिए दिए जाते हैं। उनको गाड़ी भी नहीं उनकी मदर देती हैं और इत्रो बस में सफर करते हैं, गांव-गांव घूमते हैं और गर्मी सर्दी मतलब चाहे जो भी मौसम हो उनको कोई छुट्टी भी नहीं उनकी मदर देती है। मतलब एकदम से जो स्ट्रिक्ट मदर होती हैं वो और इत्रो की मदर इस स्टोरी में हमें दिखाई देती हैं। और ये एक रियल स्टोरी है और इत्रो ने बोला था कि ये कोई फेक स्टोरी नहीं है, मेरी लाइफ में बहुत सारी ऐसी मतलब पनिशमेंट की एक्सपीरियंसेस हैं मेरे पास जो शायद किसी ने फील भी नहीं की होंगी। और कोई माँ अपने बच्चे को ऐसी सजा देती है, वो भी दो बहनों पर एक भाई होने पर, और उनकी सिस्टर्स भी उसका मजा लेती हैं। मतलब अपनी मदर को समझाने की बजाय, अपने भाई की हेल्प करने की बजाय वो उसका मजाक उड़ाती हैं। मतलब एकदम से ऐसे बच्चे की जो लाइफ है ना, वो बोलते हैं ना कि नरक से बदतर हो जाती है। समझ नहीं आता है कि वो एक्चुअली अपनी लाइफ में क्या करे। और इत्रो आज भी स्ट्रगल कर रहे हैं, ऐसे ही गांव गांव घूमते हैं। ईयर में 360 डेज वो काम करते हैं, बस से सफर करते हैं, ट्रेन से सफर करते हैं, उनको कोई व्हीकल नहीं अपना दिया गया है। जिसमें दूसरी तरफ उनकी जो सिस्टर्स हैं वो अच्छी तरह से ऑफिस में बैठती हैं, एसी में बैठती हैं, वहां पर बैठकर सब काम करती हैं। तो किसी माँ का मतलब ये सोचना मेरी समझ से परे है। I think ऐसा नहीं होना चाहिए। और इत्रो ने अपनी पिक भी शेयर की थी, अगर हो सकेगा तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और आपको स्टोरी कैसी लगी, आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं वो कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। और अगर <laughs> वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए लास्ट में मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि कई बार ज्यादातर हमने सुना है कि अगर दो जुड़वा बच्चे होते हैं तो एक का माइंड अगर बहुत शार्प होता है तो दूसरे का माइंड नेचुरली ही उतना अच्छा काम नहीं करता है जितना एक बच्चे का करता है। तो I think और इतना पूरा ध्यान देते थे, बट शायद उनका जो जुड़वा होने का सिस्टम था उसकी वजह से भी वो इतना अच्छा स्कोर नहीं कर पाते थे जितना उनकी सिस्टर कर पाती थी। बट उनकी मदर इतनी पढ़ी लिखी होने के बाद, बिजनेस वुमेन होने के बाद भी उसकी इस चीज को समझ नहीं पाती हैं। ये एकदम से बेवकूफी भरी बात है, मेरी समझ से परे है कि ऐसा हुआ है। मतलब कोई लेडी ऐसा करती है वो भी अपने बच्चे के साथ उसकी कंडीशन समझने की बजाय। और अगर बच्चे को ऐसे पनिशमेंट दी जाएगी तो अगर वो कोशिश भी करेगा तो भी एक डर उसके मन में रहेगा और वो इतना अच्छा स्कोर नहीं कर पाएगा।
तो स्टोरी आपको कैसी लगी बताइएगा जरूर। और इसी के साथ आपको मिलेंगे नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much for watching.